देंक यू मानिय स्री भीर सिंगी धन्यवाद बहुत है पोविट दुनिस का भारत में विरोजगारी वे अर्थ रवस्ता पर बहुत थानी कारेक प्रभाव पड़ा है लोगडान के कारण मैई 2020 तक देश में विरोजगारी दर चोज प्रितिसत हो गई है जिसका मुख्या कारण मांग में कमी के साथ साथ कम्पनियों दौरा बड़ी-बड़ी संक्षा में कैरेवल की छट्डी की है 27 मिलियन से अधिक विवाओं के अकेले अप्रैल में नो प्रितिस होने का कारण अर्थ वबस्ता पर बुरा असर दिखा है देश में 15 सितंबर 2020 तक कुल वेरोजगारी दर 7.7 प्रितिस थी जो की सहरी छेत्र में 9 प्रितिस हो ग्रामिल छेत्र में 7 प्रितिस हो थी इसका प्रिमुक कारण मुख्यरूप से कुलिसी रोजगार अर्थ वरस्ता है जहां रोजगार कुलिम्रान और सेवाओं का मिसन है महोदा मामारी से देश के अर्थ वरस्ता पर गहरी चोट पोंची है अपितु इसकी सबसे ज़ादमार गरीबों पर पड़ी है एक तरफ रोजगार के अफसर कम हुए हैं तो दूसरी तरफ आवसक सामान के दाम बड़े हैं मांग खतम होने से बड़े पैमाने पर ऐसंक्टित छेत्र में काम करने वाले लोग विरोजगार हुए हैं महदय आपूर्ती पिरवावित होने की बज़े से गैर जरूरी आवसक सामान की कीमतों में बड़ी हो रही है और समाज में एक नई तरह की ऐसमानता उपजी है विशेशकर आर्थिक सामाजिक सोसित वर्ग के समाज से आप इसमें काम करने वाले पेशेवर लोग घर से काम कर रहे हैं जबकि मजदूर और एसंक्रित छेत्र में काम करने वालों को बहर जाना पड़ता है इससे उनके कोरोने से संक्रित होने का खत्रा बड़ा है मोहदय मैं सरकार से मांग करता हूँ कि कोरोना के चलते भारी बेरोजगारी से निपटने है तू सरकार स्रम सुधार के बड़े कदमों के सास महिला स्रमों को की भागिदारी सुनुचित करे किर्सी छेतर में निर्वान बढ़ावे उत्पादन आरित अस्तोरस्ता बढ़ाने के लिए मैं आई की सहुलित देवे और सरकारी बैंकों को अतिरिक फूनी निरत करे मोहदय आज हमारे देश में करोना के कारण लगभग 24 करोड व्यक्तों को रोजगार होना पड़ा है केन सरकार के द्वारा जो बिना त्यारी के लोगडाउन किया गया उससे बहुत परिसानी बढ़ी लोगों को क्योंकि अगर इसी को एक हपता पहले किया जाता क्योंकि जन्वरी में पहला केस आ गया था जन्वरी में पहला केस आ गया था अगर इसकी त्यारी उसी समय से होत तो उनको अपने घर जाना पड़ा जाने के लिए कोई सादन नहीं था वो पैदल चले तो कोरोना से कम भूख से जाद मरे गरीब लोग इससे गरीबों की तरफ ध्यान देना चाहिए आज प्राइबिट अस्पतालों में जो प्राइबिट अस्पताल चिन्नित जे गए है करती है हड़ डिस्टिक लेविल पर मौ उत्तर प्रदेश से आता हूं और उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादे कोरोना के केसाज हो रहे हैं और सरकार प्रियास कर रही है पर प्राइबिट अस्पतालों में कोई विवस्ता नहीं है वहाँ पर आक्शिजन की कमी है और खास करती है वो उनको कम्प्टियों से निकाला गया अपने गाऊं गए यह सरकार के दौरा कहा गया कि गामों में उनको चा म्हाँ स्युक्तर प्रसागा उत्र नहीं है यो अर अच पर यश्तार असकर पर यहew को कुपरसंदर के हो रहा है उदर ध्यान त्यान दिया Pre楼 ही मेरी आगज़ है बहुत दन्याबाद श्री विश्वीष्वीृ दैमरे सिरी विश्वीष्वीष्वीट माझूद नहीं है स्री विश्वीष्वीष्वीष्वीष्वीष्विष्व usability